हम और शाप चल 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 शाप्षि के लिए आप सब लोग स्वाइक अपका एक बार पी मेरे यूट्यूब चैनल पर आज का वर्काउट जो है वह चेस्ट का वर्काउट टेश्ट की वर्काउट की दो वीडियो में पहले भी बना चुके हैं आप उन्हें जाकर देख सकते हैं आज थोड़ा सा डिफरेंट कुछ और करेंगे चैस्ट के वर्काउट में ठीक है तो पहले करते हैं वार्मप और उसके बाद शुरू करेंगे अपना वर्काउट दोस्तों जब भी हम अपर बोडी का वर्काउट करते हैं जिसमें कि हमारा शॉल्डर को और रिस्ट इंवल्व होंगी तो उसके लिए हमें शॉल्डर को वार्मप करना बहुत जरूरी है जिस तरह से आप दीपप को देख रहे हो इसमें एक एक्सराइज और भी होती है कि कलाईयों का वार्मप मतलब पूरी बोडी को स्ट्रेच भी करना है और वार्मप भी कर करना है एक दोस्तों शॉल्डर का यह बहुत अच्छा वार्मप है आप दो डंबल्स को लेके और जहां तक हो सके अपनी अलबो जो है आपको फिक्स रखनी है और उत्स तरह से उसको वार्मप करना है यह अगर आपके शॉल्डर में इलका-फुलका पेन आता है यह उसके यह बहुत अच्छे वार्मप है एक काम कर सबसे पहले तू तू एक सेट वार लिप्स का दसी रैप लगाने है बस और उसके बाद पैंच करेंगे अपने फोड़ा सा वार्मप अपने मैग्जिमम जाने पर अगर बढ़ा बढ़ा आ रही है तो अगले वाले के फिर बढ़ कि मक्तें है, डट बढ़ादे ना हो अगर इसपे पी डे smaller अगर इसपे है 10 लग जाते तो बढ़ा बढ़ाते हैं ना हो दोस्तों डिप्स में ना जैसा हमारा म अब हम अपने बोडी California करने का चल्व को जैसे मेरी दीपक तो वोला है एक ही सेट लेने को तो हलका सा वार्मप हो गया है अब हम चलते हैं सीधा फ्लेट बेंच पे जिसे हमें पहली एक्सरसाइज करनी है दीपक इस पे भी रैप लेना पांच ठीक है न ज्यादा नहीं करना है पांच या छे रैप निकालना बस ज्यादा रैप नहीं रखेंगे लाइट वेट पे चार या पांच रखेंगे कि हमें अपने मैक्सिमम रैप तक जाना है सब्सके हैवी वेट पे हम एक रैप कितना लगा सकते हैं उस वजन तक जाना है वैसे लाश टाइम जो किया था वह बन पोर्टी किया था तो आज देख पांच कितना कर दिया है यह फिर उसको और मत बढ़ाना है क्योंकि फिर तुने पहला सेट जो ज्यादा हलके से लिया हुआ है ज्यादे भी तो यह चालिस से करना है जल लगई है हल्की जी सब्सक्राइब यह यह जल साबाश है यह जल आपाश सेल अगरा सब्सक्राइब उपर कुट्वाने में सपोर्ट लगाया कर आपाश शंवा यह जब वाश्व तेल अगे दस अ ना ओनियो न हिए लुटने कि यह जड़ागई पहला साथ दूसरा सतने इसी पर लेना ये कितना था वेट है अब सो हो गया इसके तीन रेप लगाना अब रेस्ट कर थोड़ा रेस्ट कर थोड़ा रेस्ट अब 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 तीन रेप लगाने है अब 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 कर दो स्ब्राइब लगा सकते विश्चा कि मैंने आपको पहले बताया है आज में अपनी में पर जाना है तो हम ज्यादा रेप नहीं लगाएंगे लाइट वेट पर एक रेप लगाना है ठीक है 120 हो चुका है दोस्तो दोस्तो 140 हो गया है इसका एक रहाप इजी आ गया किता बढ़ाना है पांच लाई पांच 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 और यह हो गया 150 जी सब दस कर लो इसको दोस्तो दीरे दीरे वार्म अप करके हम अपना देर सो के लोपे पहुच चुके हैं और अब इसका देखते हैं इसका हम कौशिश करेंगे सेल्फ एक रैप लगाने की और इसके बाद फिर हमारा जो है शुरू होगी चल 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 तो दोस्तों यह आ गया 150 पे एक रैप ठीक है अब तक जो अब ते पहले जो हमने किया वह तो लगा लोगे एक तरह से वह चल रहा था वार्म अब चूकि होए और 10 रैप तक जाएंगे जैसा कि इस सैट में हमने निकाला एक रैप से अगले में वेट कम करेंगे उसमें निकालेंगे हम दो रैप वेट है 140 केजी और इस पर करने है दो रैप भीपक ठीक है है एक अब आज एक और तो अब के उच्छे तो दोस्तों बन पॉर्टी पर आ गए है दो रैप अब इतना करें वह वन थर्टी वन थर्टी ज्यादा कम होदाएगा है वन थर्टी फाइब तो फिर ऑपके साब कर दिया है कि निकालने तीन रैप ठीक है थोड़ा सा रैस्ट करेंगे तो फुर्वानिया तो इन रैप करने ठीक है एक दो चल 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 च इतना है बन थर्टी फाइव टीन होगे न तो है थर्टी कर दिया है दोस्तों थोड़ा सा एवी लेकिन कोशिश करेंगे इस पे चार लगाने की तेल का वो सिर में जैसे हाथ मा रहा है ना तो टेल क्या लगा रखा होगा जैसे तेल लगाया किसी ने फिर ब्लैंच करी यह इसी सब्सक्राइब पर लगाया है अगर्वाइब आप फुल्डाउन के चाट सेट लाश्ट रखा प्रॉप्त और अब जो वैकल दूसे तो इस टाट इन चाट गरना वो रेगुलर वाली इत्ते पर कतम करी तो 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 शत्तर से करेंगा चलों चार एक दो तीन चार तो यह कितना था बन थर्टी पर आ गए है चार दोस्तों अब हम इसको करेंगे वन ट्वेंटी इस पर करने हमें पांच के बाद देखते हैं जैसे जैसे भी कैपिसिटी के हिसाब से कम करेंगे फिर उप्री जुक्राइब जलो नहीं अपना तो मैक्सिमम एफट लगाना है न ऐसा नहीं है कि अगर आप पंदर लगा सकते हो बारे में लगाकर रहे हो फिर क्या फाइब कितने पांच वंट्वेंटी पे पांच रहें कम करेंगे। दू नू 一 की चार शर्फास चार शर्फरास, चारव Folge कर पांच जाह यहा जो किती है। कि अब कर देते हैं 110 ठीक है अब दोस्तों जब वह रेप रेंज बढ़ती है जब तक हमारा एक रेप लग रहा था दो रहा था वह तो मैंगिन वह तो थोड़ा लग भी जाता जब वह रेप बढ़ते हैं ना काउंटिंग बढ़ती है जैसे पांच पांच से शे तो फिर सब्सक्राइब करना पड़ता है तो इसलिए हमें थोड़ा सा ज्यादा वेट डाउन करना पड़ता है कि स्ट्रेचिंग करके आप हो गया है कि आई यह जड़ा इसका सब्सक्राइब देखें गज्यम्म प्रफियर करनी जितने भी पर सकते हैं डाउन तर इन हम वेइं च्रीन होके तो अच्छ है च्छ आख अच है अच यह आफ जार आफ है आफ है है यह तेरा जोड़ा हराम से बंटेन चेहरे पें एक दो तीन चार चार शे चल जब जो अवाश दोस्तों 110 किलो पे हो गए है छे अब कर देते हैं हंड्रेड ठीक है जी इस पर करेंगे साथ रैप साथ रैप करने है ठीक है एक दो इन चार पार छेख साथ रैप साथ रैप साथ रैप साथ रैप साथ रैप लोस्तों यह जो मैथड है यह डेखने में बड़ा असान लगता है लेकिन बहुत हाड भी है और बहुत अमेजिंग भी आपकी मसल्स के लिए आप इसको महिने में एक बार जरू ट्राय करें आप हर मसल पर आप इसको ट्राय कर सकते हैं जैसे हमने इसमें लैक्स में भी आपक दिपक इसमें 90 कर लेते हैं ठीक है कि दोस्तों जैसा कि मैंने आपको पहले बताया जब रैप जाजा निकालने होते हैं तो इसलिए हम 5-5 किलो बजन डाउन कर रहे हैं 5-5 किलो डाउन करने के बात भी जैसा कि आप वीडियो पर देख रहे हो काफी हाड लग रहा है यह वे दोस्तों हर सैड में आपको जो रैस्त लेना है वो लेना है नाइन्टी टू वन ट्विंटी सेकिंड देड़ से दो मिनट का आठ आठ रैप लगाने है ठीक है एक दो ट्रीड चार आठ छे साथ आठ अब देख लो दोस्तों डस किलो होजें हमने कम कर दिया था पांच उदर से पांच उदर से फिर भी आठ लगने जो है भारी होवे कि नो लगाएंगे ना कितना कम करें पांच धाई इस बार थोड़ा सा कम वजन किया है इस बार हमने धाई कम किया है एक तरफ से डाई पांच किलो अभी कितना हो गया बीस और दस तीस तीस और साड़े बत्रीज दूनी पैंसट और इस पिचासी किलो है इस पर में लगाएंगे दोस्तों नो लगाने है एक दो तीन चार पाँच छे साथ आठ नो ओके 185 नो रैप अब करेंगे 85 नो रैप अब करेंगे 80 गेजी पर लगाएंगे 10 रैप दोस्तों यह होगा हमारा लाश्ट सेट और यह बैदान में लीपक प्रीच पर अड़े हुए हैं बल्ला लेकर अब यह 10 रैप निकालेंगे और उसके बाद पिर रहत की सांस जलो एक दो उसके प्रीच अनो बाद नो दोस्तों यह हो गया है दस रोगाएं वन्यक्राइब्स को लाश्ट हो गया है आप इसको ट्राय करना बहुत ही अमेजिंग वर्काउट है पटके हाथ में आ जाएगी आपकी चैस्ट की और करो बाकी अपना मजे करो और वर्काउट अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करो शेर करो कमेंट करो बाकी तो सलमान सर वाली बात है अपना नाम करो देश का नाम करो टैंक्यू जैहिंद जैवारत